और हमारे ये रिष्टे केवल अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए ही नहीं बने हैं, बलकि ये रिष्टे आगे भी हर सुद्दुख की घड़ी में हमेशा ऐसे ही बने रहेंगे। अर्थात हमारे ये रिष्टे अब कभी भी खतम होने वाले नहीं हैं, ऐसी मेरी तरफ से ये हमेशा पूरी-पूरी कोशिस बनी रहेगी। लेकिन वहीं दूसरी तरफ राजमितिक विवस्ताओं को भी पूरी तरह से नजर अंदाज नहीं किया जा सकता है। ये भी सबी जानते हैं। और इसलिए अभी अभी संपन हुए लोगसबाम चुनाप के संबंद में, जो परिनाम खासकर उतर प्रदेश में उभर कर सामने आए हैं। तो उस पर बड़े दुख के साथ ये कहना पड़ता है कि इस चुनाओं में सप्पा का बेस बोट, अर्थात यादव समाज, अपने यादव बहले, जहां पर इनकी पापूलेशन ज़्यादा है, अपने यादव बहले सीटों पर भी सप्पा के साथ पूरी मजबूती के सा जात ठीका हुआ नहीं रह सका है, अर्थात अंदर-अंदर ना जाने किस बात की नराजगी के तहत भीतर घात किया है, और सप्पा के खासकर यादव बहले सीटों पर भी सप्पा के मजबूत उमीद्वारों को भी हरा दिया है, तो ऐसे में अन्य सीटों के साथ साथ, खास कर कन्योज में स्री मती डिमपल यादव, बदाईयों में स्री धर्मेंदर यादव, फिरोजाबाद में स्री राम गोपाल यादव के बीटे का भी हार जाना तो ऐसा है, जो अब हमें बहुत कुछ सोचने पर मजबूर करता है, हलाके उत्तर प्रदेश में जन अपेक्षा के विप्रीत आय चुनाप परिणाम में, इवियम की भी भूमी का काफी कुछ खराब रही है, ये भी किसी से छिपा नहीं है, किन्तो इसके बावजूद भी, बीएसपे का बेसबोर्ट वे सप्पा का अपना बेसबोर्ट जुड़ने के बाद, फिर इन सब को कतई भी हरना नहीं चाहिए था, इनकी हार का हमारी पार्टी को भी बहुत ज़्यादा दुख है, और हमें ये आगे के लिए भी सोचने पर काफी कुछ मजबूर करता है, खास सीटों पर ही छिटक गया है, तो फिर उन्होंने बीएसपे को अपना बोट कैसे दिया होगा, यहां ये भी सोचने की बात है, और इसी खास संदर्म में, और इसी खास संदर्म में ही कल दिनाख 3 जून को दिल्ली बीएसपी केंद्री कार्याले में, उत्तर पर्देश क पार्टी संक्ठन के सभी वरिष्ट पदादिकारियों एवंजन प्रतिनिदियों की एहम बैठट में इन चुनाप परिनामों की काफी गहन समिक्षा की गई, और समिक्षा में ये पाया गया, कि बीएसपी जिस प्रकार से परम पूजे बाबसार डॉक्टर भीमरा अवंब करके उसी मानसिक्ता के तह चनकर सपा से गडबंदन करके बड़े मानपताबादी लक्ष की प्राप्ती को लेकर ये चुनाब लड़ा गया था, लेकिन दुख के बात ये हैं कि इस मकसद में, इस मकसद में भी हमें कोई खास सफनता नहीं मिल पाई है, जिसके समन में सपा क काफी कुछ लोगों में भी काफी जादा सुधार लाने की जरूरत है, तथा उन्हें अपने आप में बीएसपी के कैडर की तरह ही किसी भी हाल में तियार होने के साथ साथ, बीजेपी की घोर जातिवादी, संप्रदायक वे जन्वरोधी नितियों से परदेश, देश, या जिसका एक अच्छा मौका सप्पा के लोगों ने इस बार चुनाओं में गवा दिया है, लेकिन अब आगे इन्हें इसी इसाब से काफी तियारी करने की जरूरत भी है, और जदी मुझे लगेगा कि सप्पा परमुक अपने राजनितिक कारियों को करने के साथ साथ, अपन अपने लोगों को मिश्णरी बनाने में काम्याब हो जाते हैं, तो फिर हम लोग जरूर आगे भी मिलकर साथ में चल सकते हैं, अभी कोई परमालन कोई ब्रेक नहीं लगा है, यदि हमें लगेगा इस बात को मैं फिर दोराती हूँ, और यदि हमें लगेगा कि सप्पा परम अपने राजनितिक कारियों को करने के साथ साथ अपने लोगों को मिश्णरी बनाने में काम्याब हो जाते हैं, तो फिर हम लोग जरूर आगे भी मिलकर साथ में चलेंगे, और अगर वे किसी कारणवस इस काम में सफल नहीं हो पाते हैं, तो फिर हम लोगों का अकेले ही चल जादा बहतर होगा इसले वर्तमाणिस्तितिमे अब हमने कोके अभी उनकों बोगों को परिवर्तित करने में time लगेगा और जो कुछ सीटों और बाई एलक्षण उपी में होने वाले वो कभी भी अनाउस हो सकते हैं इसलिए वर्तमान इस्तिती में अब हमने उत्तर प्रदेश में यहां कुछ सीटों पर होने वाले उप चुनाबों में फिलाल अकेले ही यह चुनाब लड़ने का फैसला लिया है तो यह मुझे अपने बात क्यूं आपके सामने रखने पड़ यह क और हमारे लोग भी मीडिया से दूरी रहते हैं पार्टी के लोग लेकिन कल पूरे दिन बर रात भर इस तरीके से उसको गलत तरीके से महला फाइट इंटेंशन से और ऐसा लगना था कि जैसे वो दूसरी पार्टीों के हाथों में खेल रहे हूं तो गलत तरीके से उसको हा पर देखा को कि कल में बहुत बिजी रही तो मैं देख नहीं सकी टीवी जो है तो लेकिन आज सुबह जम्याने को चैनल देखे और उसको गलत तरीके से जो मेरे स्ट्रेप जो मेरी तरफ से जो वियानगाजी मेरी तरफ से जो रुपोर्ट दी गई है तो मुझे पुछ ऐसा लगा कि मुझे अब खुदी मीडिया में आकर इस्तिती को स्पष्ट कर देना चाहिए इसलिए मैंने आज अपने जो कल जो भी कुछ डिसाइड हुआ है वो मैंने आप लोगों के सामने रख दिया है धन्यवाद